ह café को अई है फ्रेंड़ूब्स गें सरे अत्ति मैं आपके लिए नहीं नहीं dank किया तो प्लीज मेरी चैनalnya को सबस्क्राइब कीजिए सबस्क्राइब के Stanford के Séyan मैं जो आपके लिए नए नए वीडियो लाता हूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस निल करेंगे तो चलिए फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए एक लिफ का जो कीचेन है वो सिकानी वाला हूं तो उसे कैसे बनाना है वो स्टार्ट करते हैं उसके लिए मैं दिलिया है ये light green color का उल है ये मेरा shining का उल है ये ये कीचेन डिंग है मेरी और क्रोशे हुख है मेरा 9 नंबर का तो चलिए फ्रेंड्स हम बनाना स्टार्ट करते हैं दिखे फ्रेंड्स फर्स्टली हमें यहाँ पर एक slip knot बना कर लेना है slip knot बनाने के बाद हमें यहाँ पर 12 chains बनानी है टोटल 12 chains बनानी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा और ये बारा starting से दो chains छोड़ देना है जो हमारा single crochet count होगा और third chain में हमें देखे एक दो छोड़ दिया और third chain में हमें यहाँ पर एक single crochet बनाना है देखे इस तरीके से आपको फिर से दिखा देता हूँ दो चैन चोड़ देना है और जो हमारा थर्ड वाला चैन है यहाँ पर हमें एक सिंगल क्रोशिट बनाना है फिर जो next वाला हमारा जो चैन है हमें यहाँ पर एक half double क्रोशिट बनाना है सुई पर धागी को लिया चेन के अंदर दाला और तीनों धागों को एक साथ जोड़ देना है इसे हम half double crochet कहते हैं next chain में अब हमें यहाँ पर दो half double crochet बनाने हैं देखिए इस तरीके से हमें half double crochet बनाना है अब next chain में हमें एक triple crochet बनाना है triple crochet बनाना है तो धागे को सुई के उपर दो बार लपीटना पड़ेगा फिर हमें यहाँ पर दालना है chain में एक बार निकाला, दो बार निकाला और यह तीसरी बार हम इसे triple crochet कहते हैं फिर इसे हमें जो next chain है हैं यहाँ पर हमें दो ट्रिपल क्रोशेट बनानी है देखे इस तरीके से जो नेक्स्ट वाला चैन है यहाँ पर अब हमें एक ट्रिपल क्रोशेट बनाना है देखे इस तरीके से जो नेक्स्ट वाला चैन है यहाँ पर हमें अब दो डबल क्रोशेट बनानी है देखे, एक डबल कुशिट हो गया हमारा, दो डबल कुशिट, देखे, एक डबल कुशिट हो गया हमारा, और ये दूसरा डबल कुशिट अब जो हमारा नेक्स्ट वाला लूप है यहाँ पर हमें एक हाफ डबल कुशिट बनाना है देखे, Half Double Crochet बनाना है जो Next वाला ये लूप है, यहाँ पर अब हमें एक Single Crochet बनाना है और जो ये वाला Next लूप है, यहाँ पर हमें एक Single Crochet बनाना है देखे, इस तरीके से हमारा Leaf का Half Part रेडी हो गया है अब हमें Turn करना है, तो इसी वे अब हमें एक Single Crochet बनाना पड़ेगा देखे, इस तरीके से Turn करने के बाद फिर से अभी यहाँ पर हमें एक Single Crochet बनाना है फिर जो Next वाला चैन लूप है हमारा, यहाँ पर एक Single Crochet बनाना है इसके बाद हमें, हमने यहाँ पर जो जो मतलब इस चैन में अगर हमने दो Double Crochet बनाए होंगे तो इसी चैन में हमें अब दो Double Crochet बनाने है तो Next वाले चैन में अब हमें Half Double Crochet बनाना है देखे, इस तरीके से Half Double Crochet Next वाले चैन लूप में अब हमें दो Double Crochet बनाना है दिखे दो double crochet नेक्स्ट वाले chain loop में अब हमें triple crochet बनाना है तो धागी को दो बार सुई पिल पेटा और निक्रालते गया नेक्स्ट में अब हमें दो sorry दो triple crochet बनाने हैं दिखे एक दो तो अब हमारी यहां पर दो triple crochet बन गए है नेक्स्ट वाले loop में अब हमें एक triple crochet बनाना है दिखे इस तरीके से फिर से नेक्स्ट में अब हमें एक sorry दो double crochet दिखे इस तरीके से हमारे दो double crochet बन के ready हो गए है नेक्स्ट में अब हमें यहां पर एक half double crochet बनाना है नेक्स्ट वाले लूप में अब हमें एक सिंगल क्रोशिट बनाना है और नेक्स्ट वाले लूप में फिर से एक सिंगल क्रोशिट बनाना है देखे फ्रेंड्स यह हमारा लेफ बनकर रेडी हो गया है देखे इस तरीके से यह दिखता है फिर हमें आप जितनी चाहिएं आपर चैन्स बना सकते हैं देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे मैं आपर सिर्फ छे चैन्स बना रहा हूँ जो हमारा यहां का सिंगल कुशिट था उसमें हमें यहां पर यह एक्स लिस्टिस से बंद कर देना है बंद करने के बाद अब हमें जो हमारा लीफ होता है जो इसके अंदर एक दिखे ऐसे एक यह बना होता है बॉर्डर बना होता है इस लिफ के अंदर ओ बॉर्डर बनाना है तो अब हमें दिखे सुई को यहां से डालना है धागे को उपर लेना है दिखिए इस तरीके से दिखिए यहाँ पर जो हमने एक एक बनाया है दिखिए यहाँ पर तो धागे को उपर लाना है और यहाँ पर यहाँ पर यह कंप्लिट कर दिया दिखिए इस तरीके से आएगा यह फिर जो हमारा नेक्स्ट है जो हमने नेक्स् बना दिया, दिखिए इस तरीके से, नेक्स्ट वाले लूप में दाला, धागे को उपर लाया, और यहाँ पर बना दिया, नेक्स्ट वाले में दाला, धागे को उपर लाया, बना दिया, नेक्स्ट वाले में दाला, धागे को उपर लाया, फिर से यही पोसिजर हमें तिल यह यहां पर end तक बनानी है, देखिए, इस तरीके से, देखिए friends, यह हमारा leaf बहुत ही सुन्दर दिख रहा है, देखिए, इस तरीके से हमें, देखिए friends, यह leaf अब हमारा बन कर complete हो चुका है, देखिए, इस तरीके से, आप एक और chain मना कर यहां पर दागे को कट करके, अच्छी तरीके से छुपा दीजिए, देखिए, इस तरीके से, आपको यहां पर leaf को बनाना है, आप चाहे तो इससे बड़ा भी leaf बना सकते हैं, या फिर इससे छोटा भी leaf बना सकते हैं, देखिए, बाद में हमने जो, kitchen का जो ring लिया था, जो हमने kitchen का ring लिया था, उस ring को यहां पर attach कर देना है, देखिए, इस तरीके से, देखिए, इस तरीके से, हमें यहां पर ring को धागे में attach कर देना है, और इस तरीके से, यहां मारा leaf का kitchen बनकर complete हो गया है, दागे को अच्छी तरीके से नॉट लगाकर कट कर देना है देखिए इस तरीके से हमें दागे को अच्छी तरीके से नॉट लगाकर कट कर देना है और दागे को छुपा देना है देखिए पर इस यह हमारा लिफ्स की चेंड मन कर रेडी हो गया है प्रेंड्स मेरा वीडियो पसंद आ गया हो। तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चान को सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के बाजु में जů बेल Because का ब्तन आता है उसे जरूरे वीडियो को कमेंट कीजिए और जादा से जादा आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजी Thank you